Hello, good evening students. YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर हम आपके सामने हाजिर हैं और आज हम इस वीडियो में चंदेल वंश के शासक हर्ष तथा यशोवर्मन के बारे में आपको पढ़ाएंगे। तो देखिएगा, जो चंदेल शासक हर्ष है और जो यशोवर्मन है, ये इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण शासक हुए हैं और एग्जाम में भी कई बार ये इनके बारे में पूछ लेते हैं। तो आप वीडियोस को अच्छे से ध्यान से देखिएगा और यदि कोई सुझाव आप लोगों के पास है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और इतिहास विषय की आप अच्छे से तैयारी कर सको। तो चलिए पढ़ते हैं चंदेल वंश का शासक हर्ष तथा यशोवर्मन का इतिहास। हर्ष का इतिहास। 900 ईस्वी तक चंदेलों ने प्रतिहारों की अधीनता में शासन किया तथा धीरे-धीरे अपनी शक्ति का विस्तार करते रहे। तो प्रतिहारों के बारे में भी हम काफ़ी कुछ पहले पढ़ चुके हैं, चंदेलों के बारे में भी हमने पढ़ा है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और पहले वाले वीडियोस को देख सकते हैं, ठीक है। राहिल का पुत्र तथा उत्तराधिकारी हर्ष, जो 900 ईस्वी से 925 ईस्वी तक शासक बना रहा, एक शक्तिशाली शासक था जिसके समय में चंदेलों ने प्रतिहारों की दासता का जुआ फेंक दिया था। खजुराहो लेख में उसे परम भट्टारक कहा गया है, जो उसकी स्वतंत्र स्थिति को का द्योतक है। नन्योरा पत्र से पता चलता है कि अपने शत्रुओं को पराजित करने के बाद हर्ष ने संपूर्ण पृथ्वी की रक्षा की थी। खजुराहो लेख के अनुसार उसने प्रतिहार शासक क्षितिपाल अर्थात महिपाल को पुनः कन्नौज की गद्दी पर बिठाया। ऐसा प्रतीत होता है कि महिपाल को राष्ट्रकूट नरेश इंद्र तृतीय ने परास्त कर कन्नौज की गद्दी से उतार दिया था, परंतु चंदेल हर्ष की सहायता पाकर वह पुनः कन्नौज जीतने में सफल हुआ। हर्ष ने अपने समकालीन दो राजवंशों चौहान तथा कलचुरी के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित कर अपनी स्थिति सुदृढ़ कर ली थी। उसने अपने वंश की कन्या नट्टा देवी का विवाह है कलचुरी नरेश कोकल के साथ तथा स्वयं का विवाह है चाहमान वंश की कन्या कंचुका के साथ किया था। कलचुरी राष्ट्रकूटों के भी संबंधी थे और कोकल ने अपनी कन्या का विवाह राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण द्वितीय के साथ किया था।
इस प्रकार हर्ष को कलचुरियों के साथ साथ राष्ट्रकूटों का भी समर्थन प्राप्त हो गया। अपने प्रतिहार अधिपति को खुली चुनौती दिए बगैर ही हर्ष ने धीरे धीरे अपनी आंतरिक एवं बाह्य शक्ति काफी मजबूत बना ली थी। हर्ष है वो वैष्णव धर्मावलंबी था, ठीक है। तो ये था चंदेल शासक हर्ष। और अब अपन पढ़ते हैं चंदेल शासक यशोवर्मन। हर्ष के बाद उसका पुत्र यशोवर्मन 930 ईस्वी में गद्दी पर बैठा। वह एक साम्राज्यवादी शासक था। राष्ट्रकूट शासकों के आक्रमण ने प्रतिहार साम्राज्य को जर्जर बना दिया था। गोविंद चतुर्थ के समय में आंतरिक कलह के कारण राष्ट्रकूटों की स्थिति भी खराब हो गई थी तथा वे उत्तर की राजनीति में अच्छी तरह से अपनी भूमिका अदा नहीं कर पा रहे थे। ये सभी परिस्थितियां यशोवर्मन के लिए लाभकारी सिद्ध हुई तथा वह अपनी शक्ति एवं साम्राज्य को बढ़ाने में सफल हुआ। सर्वप्रथम उसने कन्नौज पर आक्रमण कर प्रतिहार साम्राज्य को समाप्त कर दिया। इसके बाद उसने राष्ट्रकूटों से कालिंजर का प्रसिद्ध दुर्ग जीत लिया था। खजुराहो के लेख में यशोवर्मन को गौड़, खस, कौशल, कश्मीर, मालव, चेदी, कुरु, गुर्जर आदि का विजेता बताया गया है। उसके अनुसार वह गौड़ रूपी क्रीड़ालता के लिए तलवार था। खसों की सेनाओं का सामना किया, कौशलों को लूटा, कश्मीर के शासक का नाश किया, मिथिला नरेश को पराजित किया, मालवों के लिए काल के समान था। उसके सामने चेदी का शासक कांपने लगा। वह कुरूपी वृक्ष के लिए आंधी के समान था तथा गुर्जरों को जलाने वाला था। आगे कहा गया है कि भय से राहत होकर उसने उस दिन उस चेदी नरेश को युद्ध में बुरी तरह पराजित कर दिया, जिसके पास अगणित सेना थी। क्षेत्रों की विजय के समय उसके सैनिक धीरे धीरे उन बर्फीली चोटियों पर चढ़ने में सफल हुए, जहां उमा ने स्वर्ग के प्रत्येक वृक्ष से लाकर फूल एकत्र कर रखा था तथा जहां गंगा की तेज धाराओं की ध्वनि से उसकी अश्व सेना भय के कारण अव्यवस्थित हो गई थी। उसने शिव के निवास स्थल कालंजर पर्वत को आसानी से जीत लिया, जो इतना ऊंचा है कि दोपहर में सूर्य की गति को बाधित कर देता है। उसने कालीन तथा जहू की पुत्रियों यमुना तथा गंगा को बारी बारी से अपना क्रीड़ा सरोवर बनाया तथा उनके तटों पर शिविर स्थापित किया। किसी भी शत्रु द्वारा अनादृत उसके भयंकर हाथियों के स्नान द्वारा उनका जल मैला कर दिया गया। ठीक है, इस विवरण से पता चलता है कि यशोवर्मा ने अपना प्रभाव हिमालय से लेकर मालवा तक तथा कश्मीर से लेकर श्रीनगर तक बढ़ा लिया था। उसने उत्तरी भारत में अपना प्रभाव स्थापित कर लिया था। यशोवर्मन ने चेदी पर अधिकार कर लिया था। सॉरी, वो है आपका कश्मीर से लेकर बंगाल तक बढ़ा लिया था, ठीक है। उसने उत्तरी भारत में अपना प्रभाव स्थापित कर लिया था। यशोवर्मन ने चेदी पर अधिकार कर लिया था। चेदी का शासक लक्ष्मण राज अथवा उसका पूर्वगामी युवराज प्रथम था, जिसकी अगणित सेनाओं को यशोवर्मन ने पराजित किया था। गौड़ नरेश पालवंशी राज्यपाल अथवा उसका पुत्र गोपाल द्वितीय रहा होगा। मालवा, कौशल तथा कुरु अब भी कन्नौज के गुर्जर शासकों के अधिकार में थे, जबकि मिथिला पर बंगाल और बिहार के पालों का अधिकार रहा होगा। ऐसा लगता है कि यशोवर्मन का अपने समकालीन प्रतिहार अधिपति के साथ भीषण संघर्ष हुआ था, किंतु धंग के खजुराहो लेख, जो विक्रमी संवत 1011 का है, से पता चलता है कि यद्यपि चंदेल स्वतंत्र हो गए थे, तथापि वे नाम मात्र के लिए ही गुर्जर प्रतिहारों की दीनता स्वीकार करते थे। इस प्रकार यशोवर्मन यशोवर्मन एक पराक्रमी राजा था। एक सामंत स्थिति से ऊपर उठकर अपनी उपलब्धियों के द्वारा उसने सार्वभौम पद को प्राप्त किया था। विजेता होने के साथ साथ वह एक महान निर्माता भी था। तो जो यशोवर्मन है वह एक निर्माता के रूप में देखिएगा। चंदेल शासक यशोवर्मन ने खजुराहो के प्रसिद्ध विष्णु मंदिर का निर्माण करवाया था। इस मंदिर में उसने बैकुंठ की मूर्ति स्थापित करवाई, जिसे उसने प्रतिहार शासक देवपाल से प्राप्त किया था। कनिंघम ने इसकी पहचान खजुराहो स्थित चतुर्भुज नाम से विख्यात मंदिर से की है। इसके अतिरिक्त यशोवर्मन ने एक विशाल जलाशय तड्डा गार्णव का भी निर्माण करवाया था। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स, ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। यदि आपको कहीं पर भी कोई गलती लगे या फिर कोई सुझाव देना हो तो आप दे सकते हैं। और हमारे YouTube channel India old days पर आप अंत तक बने रहें, वीडियोस को बार-बार देखें, आपको एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण सूचनाएं मिलेंगी। ठीक है।